जय हिंद एवरीवन। कल यानी 7 जुलाई को मोदी मंत्रिमंडल यानी केंद्रीय मंत्रिमंडल में काफी सारे बदलाव किए गए। As a student, as a youth, कोई भी इस वीडियो को देखता है उसे इस चीज को जानना आवश्यक है। अगर आप NTSE की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए तो ये कंपलसरी है। क्यों ऐसा? इसलिए क्योंकि सोशल साइंस एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें 40 नंबर का सोशल साइंस पूछा जाता है। इट मीन्स NTSE में 40 नंबर का सोशल साइंस पूछा जाता है, जिसमें से Political science 10 नंबर का पूछा जाता है। अब वो Political science में ये चीज इंपॉर्टेंट है, ठीक है। डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी से रिलेटेड गवर्नमेंट कौन सी चल रही है, गवर्नमेंट में कौन कौन सी मिनिस्ट्री को संभाल रहा है, ये सारी चीजें आपको जानना ज्यादा जरूरी है। तो आज मैं बहुत ही आसान भाषा में आपको सारे कैबिनेट मिनिस्टर याद करा दूंगा, सारे स्वतंत्र प्रभार मंत्री याद करा दूंगा, सारे राज्य सरकार वाले मंत्री याद करा दूंगा और कौन किसका विभाग होता है, कौन क्या होता है, सब कुछ समझाऊंगा। So hello everyone, welcome back to Rankers class 9th and 10th and NTSE channel. This is Kishan Jaiswal. अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और NTSE की तैयारी कर रहे हैं या सोच रहे हैं तो आपके लिए चैनल काफी हेल्पफुल होने वाला है। तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, इस वीडियो को बहुत अच्छे तरीके से देखें। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें ताकि सभी लोगों को ये जानकारी मतलब रहे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। हुआ यूं कि केंद्र सरकार 2019 में चुनकर आई, उनके कुछ मंत्री थे जो कि अब उन्हें बदलाव करना पड़ा। बदलाव मतलब या तो चेंज किया गया है या तो कुछ नए मंत्री लाए गए हैं उनके मंत्री परिषद में। होता क्यों है, ये कैसे होती है, सारी चीजें आपको मैं बताऊंगा। उससे पहले आप ये फोटो देखिए जो कल नरेंद्र मोदी हमारे प्राइम मिनिस्टर जी ने ट्वीट किया, जिसमें आपको बहुत सारे नए नए मंत्री दिखाई देंगे और कुछ पुराने मंत्री भी दिखाई देंगे। प्यारे बच्चों, आप सभी लोगों को सब कुछ जानना जरूरी होता है और इस वीडियो को देखने के बाद मैं पक्का गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आपको Political science पढ़ने में इंटरेस्ट भी आएगा। प्यारे बच्चों, ये बीच में, सबसे बीच में आपको कौन दिख रहा है? ये हमारे हैं राष्ट्रपति जी और ये है राष्ट्रपति जी की पत्नी, जिसे भारत की प्रथम महिला के नाम से जाना जाता है। अगर आपसे कोई पूछे कि भारत की प्रथम महिला कौन है तो आप उनको जवाब देंगे राष्ट्रपति की जो पत्नी होती है वही भारत की प्रथम महिला कही जाती है, ठीक है। प्रथम महिला का मतलब सर्वोच्च पोजीशन पर वो है। अगर कोई वोमेन आपसे पूछा जाए कि पहले नंबर पे कौन वोमेन है इस इंडिया की, तो वो आप कहेंगे कि भारत के राष्ट्रपति जो करंट में है उनकी वाइफ, ठीक है। ये कौन है? ये है वेंकैया नायडू, ये उपराष्ट्रपति हैं भारत के। भारत के उपराष्ट्रपति के होते होते ये साथ ही में राज्यसभा के उपसभापति, सॉरी राज्यसभा के सभापति हैं। सभापति कौन होता है? चेयरमैन। जो राज्यसभा, आपने दो चीजें देखी होंगी टीवी पर, एक तो होता है लोकसभा और एक तो होता है राज्यसभा। लोकसभा का चेयरमैन या लोकसभा का सभापति कौन कौन है? ये है श्री ओम बिरला जी। ओम बिरला जी लोकसभा के स्पीकर हैं और राज्यसभा के स्पीकर कौन है? वेंकैया नायडू, जो कि भारत के राष्ट्रपति भी कहे जाते हैं, सॉरी उपराष्ट्रपति हैं। क्लियर है? इतनी चीजें क्लियर है। ये हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, माननीय नरेंद्र मोदी जी। ये हमारे राजनाथ सिंह कौन है? ये हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं। ये हमारे कौन है? ये हमारे नितिन गडकरी जी हैं। ये सड़क परिवहन मंत्री हैं। इसी तरह ये किसान मंत्री हैं, सॉरी मतलब कि क्या कहते हैं उन्हें, कृषि मंत्री, ठीक है। इसी तरह बहुत सारे कल नए नए नेता आपके अमित शाह जी हैं, गृह मंत्री हैं, आपकी निर्मला सीतारमण जी हैं, ये कौन सी मंत्री हैं? आप कहोगे वित्त मंत्री हैं। तो बहुत सारे मंत्री जिनका नाम आपको पता होना चाहिए कौन करेंटली क्या है, और साथ ही साथ कल जो फेरबदल हुए हैं, कल जो बदलाव हुआ है, उसे आपको जानना जरूरी है। चलिए, तो अगर आप NTSE की तैयारी कर रहे हो बच्चों, तो आपको आरंभ टेस्ट सीरीज जो मेरी तरफ से आपके लिए दिया गया है, जो कि बहुत ही ज्यादा हेल्प करने वाली है आपको इस प्रिपरेशन की पूरी जर्नी में। प्यारे बच्चों, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर आप मॉक टेस्ट नहीं दोगे तो अपने आप को एग्जामाइन नहीं कर पाओगे कि आप कहाँ पे स्टैंड कर रहे हो, आपके अंदर कौन सी कमियां हैं, आपको कहाँ वर्क करना है। तो उसी के लिए मैंने सात पार्ट टेस्ट, सात फुल टेस्ट आपके लिए बनाया है, जो कि टिल NTSE स्टेज वन चलने वाला है। कंप्लीट सेट और कंप्लीट मैट के सिलेबस को लेते हुए, जो कि स्टार्ट हो रहा है एक अगस्त से पेड टेस्ट, ठीक है, जिसमें तीन सौ रुपए आपको पे करने हैं। कहां से आपको ये सारी चीजें मिलेंगी? रैंकर्स लाइव के हमारे ऐप पर जाइए, ऐप को डाउनलोड करिए, वहां से एक NTSE आरंभ टेस्ट सीरीज है ओनली टू नाइनटी नाइन रुपीज में, उसको बाई करिए, अपने पेरेंट्स से पूछिए ताकि आप इस प्रिपरेशन में और जान लगा सके, ठीक है। चलिए, इसको ज्वाइन करने के लिए आपको सिंपली रैंकर्स लाइव का ऐप डाउनलोड करना है। ऐप आपको डायरेक्टली प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। इस तरह से कुछ ऐप आपको दिखाई देगा, इसको डाउनलोड करिए। डाउनलोड करने के बाद जब आप रजिस्टर कर लेंगे, रजिस्टर करने के बाद आपको NTSE कैटेगरी में जाना है। यहाँ पे आपको एक फ्री टेस्ट का सेक्शन मिलेगा टेस्ट सीरीज में, और यहाँ पे एक NTSE आरंभ टेस्ट सीरीज, इसमें आपको दो टेस्ट मिलेंगे फ्री वाले, और इसमें आपको पेड टेस्ट मिलेंगे टोटल बारह, जो कि आपको पे करने पर ही मिलेगा। पे कितना करना है? ओनली टू नाइनटी नाइन रुपीज। प्यारे बच्चों, जिसको भी जरूरत है वो जितना जल्दी चाहे उतना जल्दी यहाँ से ले सकता है। शेड्यूल आप देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। क्लियर है? ये शेड्यूल है, इसी शेड्यूल पर आपके पेपर कंडक्ट कराए जाएंगे। चलिए, अब मैं प्यारे बच्चों आपको बताता हूँ कि ये क्या-क्या होता है, बहुत विस्तार से चीजों को समझेंगे। दो हज़ार चौदह में मोदी सरकार जीत कर आई, फिर उसके बाद उसने अपना कार्यकाल पांच सालों तक पूरा किया, फिर दो हज़ार उन्नीस में वो फिर से जीत कर आई। टोटल पाँच सौ पैंतालीस लोकसभा की सीट होती है, जिसमें से पाँच सौ तिरालीस लोकसभा की सीट जो है वो जिस पर चुनाव लड़े जाते हैं, और दो लोकसभा की सीट एंग्लो इंडियन के लिए फिक्स होती हैं, ठीक है। एंग्लो इंडियन जो भारत में ऐसे हैं जो बाहर से आके यहाँ रह रहे हैं, ठीक है। Anglo Indian, sorry Anglo Indian को एक बार आप लोग कंफर्म कर लीजिएगा, यहाँ वाले बाहर जाके या बाहर वाले यहाँ जाके, ठीक है। तो ये होता है एंग्लो इंडियन। उसके बाद बात मेन यहाँ पे होगी पाँच सौ तिरालीस सीट। इस, इस पाँच सौ तिरालीस सीट में एनडीए, यूपीए और अन्य। ये एनडीए क्या है, ये यूपीए क्या है और ये अदर्स क्या है।
प्यारे बच्चों, आपको ये पता होगा कि ये एनडीए की सरकार चल रही है। एनडीए मतलब नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, ये आपको याद होना चाहिए। ये आपको मैं पहले ही बता दे रहा हूं, कभी भी पूछा जा सकता है, नेशनल डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक अलायंस, ठीक है। यूपीए क्या होता है? यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस। क्या होता है? यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस, ठीक है। और अदर्स में जो बची हुई पार्टियां हैं वो होती हैं अदर्स, जो इन दोनों में शामिल नहीं है। एनडीए कौन है? एनडीए का मुख्य जो घटक है, जो मुख्य पार्ट है, जो मेन पार्ट है, वो है भारतीय जनता पार्टी। मतलब अलायंस क्या होता है? अलायंस मतलब गठबंधन। जैसे हम कभी भी अपने दोस्तों के साथ एक गठबंधन बना लेते हैं कि भाई तू मेरे साथ रहेगा, मैं तुम्हारे साथ मिलकर ये वाला काम करूंगा। तो तुमने क्या किया, किसी भी काम को करने से पहले अपना गठबंधन बना लिया उस दोस्त के साथ कि भाई तू मेरे साथ मिलकर रह। अब इस चीज को आप आसान भाषा में समझना चाहते हैं तो आप अपने घर को ले लीजिए। सपोज आप एक ज्वाइंट फैमिली में रहते हैं, जिस ज्वाइंट फैमिली में तीन आपके, या एक फादर है, एक बड़े पापा हैं और एक चाचा हैं। अब कोई एक मुखिया होगा यहाँ का, मान लेते हैं यहाँ कि आपके बड़े पापा आपके घर के मुखिया हैं। तो इसी तरह आप मानेंगे कि मोदी जी जो है वो इस घर के, ये जो भारत है इसके मुखिया हैं। अब इनको काम करने के लिए बहुत सारे मंत्रिमंडल की आवश्यकता पड़ती है। तो यही मंत्रिमंडल के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूं। सेम चीज आप इमेजिन कर सकते हैं कि जब घर में कोई किसी को काम पड़ता है तो एक बंदा सारे काम नहीं कर पाता है, तो इसलिए घर में कुछ काम चाचा करते हैं, घर में कुछ काम बड़ा भाई करता है, घर में कुछ काम मम्मी करती है। तो इस तरह से काम होते हैं डिवाइड। इसी तरह अब मैं बात तो एनडीए और यूपीए पे कर रहा था, तो मैं चला गया अभी केंद्रीय मंत्रिमंडल पर, ठीक है। प्यारे बच्चों, आसान भाषा में समझो, एनडीए क्या है? बीजेपी के साथ चुनाव लड़ने वाली पार्टियां, जैसे बहुत सारी पार्टियां, जैसे बिहार की एक पार्टी है जो कि जिसका नाम है आरजेडी, नहीं जेडीयू, हाँ जेडीयू सॉरी, जनता दल यूनाइटेड, ठीक है, जो कि वहां के चीफ मिनिस्टर इस समय कौन है? चीफ मिनिस्टर है नीतीश कुमार। तो बीजेपी प्लस जेडीयू, इसी तरह उत्तर प्रदेश में एक अपना दल है, इसी तरह बहुत सारे स्टेट्स में बहुत सारे पार्टियां हैं जो बीजेपी के साथ चुनाव लड़ती हैं। तो ये एक एनडीए है, ये क्या है? एक गठबंधन है जो कि एनडीए के अंदर काम करती है, ठीक है। थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा है, चलिए बढ़िया। यूपीए क्या है? यूपीए में मेन टीम जो है वो कांग्रेस है। अब कांग्रेस के साथ एनसीपी है, इसी तरह आपकी शिवसेना है, बहुत सारी ऐसी पार्टियां हैं जो यूपीए गवर्नमेंट के अंदर रहती हैं, वो मिलकर चुनाव लड़ती हैं ताकि वो सरकार बना सके। लेकिन ये जो पाँच सौ तिरालीस सीट पर चुनाव हुआ, इसमें से तीन सौ तिरपन सीट जो है वो एनडीए ने जीता। यूपीए ने कितना सीट जीता? यूपीए ने मात्र इक्यानवे सीट जीता और लगभग सौ के आसपास जो है वो, सौ या निन्यानवे के आसपास जो है वो अदर्स ने सीट जीते। तो प्यारे बच्चों, आपको पता होना चाहिए कि अगर सौ सीट है उसमें से अगर आप इक्यावन सीट जीत जाते हैं तो इट मीन्स आप बहुमत पा चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप सीधे सीधे देख सकते हैं कि एनडीए सरकार जो है काफी भारी बहुमत से सरकार में पहुंची। सरकार में पहुंचने के बाद उसने अपना मंत्रिमंडल विस्तार किया, मतलब मंत्रिमंडल बनाया। ये मंत्रिमंडल क्या होता है, अब इस चीज को समझिए। जैसे ये है मोदी जी, अब इस भारत देश को क्या मोदी जी अकेले चला सकते हैं? सारा काम वो अकेले कर सकते हैं? अब इस देश में बहुत सारी आवश्यकताएं होती हैं, मेरा फिगर गलत बन जाए तो माफ कर देना। इस देश में काफी सारी आवश्यकताएं होती हैं, ठीक है। अब सारी आवश्यकताओं को मोदी जी तो पूरा कर नहीं सकते हैं, तो इसके लिए उन्होंने क्या बनाया, अपना केंद्रीय मंत्रिमंडल बनाया। अब इस केंद्रीय मंत्रिमंडल में कुछ विभाग कुछ लोगों को दे दिया कि भैया आप पानी वाला विभाग देखो, आप डिफेंस वाला विभाग देखो, आप वित्त वाला विभाग देखो, आप पेट्रोलियम वाला विभाग देखो, आप शिक्षा का विभाग देखो, आप स्वास्थ्य का विभाग देखो, आप विमान वाले देखो, आप जल विभाग देखो, आप सिंचाई विभाग देखो, आप कृषि विभाग देखो। इस तरह बहुत सारे पोर्टफोलियो बनाए जाते हैं ताकि देश को एक सुचारू रूप से चलाया जा सके। अलग अलग पोर्टफोलियो, उसके अलग अलग मंत्री बनाए जाते हैं। मंत्री के साथ साथ सचिव होते हैं जो कि आईएएस ऑफिसर होते हैं, उनके साथ काम करते हैं। आप लोगों के दिमाग में आता होगा ना कि यूपीएससी क्रैक करने के बाद लोग करते क्या हैं, वो लोग इन मंत्रियों के साथ बैकएंड में काम करते हैं। आपका देश मंत्री सामने से चलाते हैं और पीछे से आईएएस ऑफिसर्स चलाते हैं, ठीक है। तो इस चीज को आपको समझना पड़ेगा कि ये जो मंत्री बनते हैं ये मंत्री सिर्फ अकेले काम नहीं करते हैं, आप जाके उनके साथ काम करने वाले हो, आप इस देश को चलाने वाले हो, ठीक है। तो प्यारे बच्चों, इसके पीछे जब 2019 में जब केंद्र सरकार की सरकार ने, मतलब मोदी सरकार की सरकार ने सरकार चुनकर आया, तो इन्होंने मंत्रिमंडल कुछ इस प्रकार से बनाया जिसमें 21 मंत्री इनके कैबिनेट में रहे, 29 मंत्री इनके राज्य मंत्री बने और 9 मंत्री इनके स्वतंत्र प्रभार मंत्री बने। मतलब स्टेट मिनिस्टर ये भी थे, अभी बताता हूं सब कुछ, स्टेट मिनिस्टर ये भी थे और ये थे कैबिनेट मिनिस्टर, ठीक है। कैबिनेट मिनिस्ट्री क्या होती है, स्टेट मिनिस्ट्री क्या होती है, और स्टेट मिनिस्ट्री में ये होता है इंडिपेंडेंट और ये होता है डिपेंडेंट और ये होता है कैबिनेट मिनिस्टर जो कि एकदम मोदी जी के साथ चलती है। कैबिनेट मिनिस्ट्री क्या होती है, जब देश के जो बड़े बड़े विभाग है, जैसे स्वास्थ्य का विभाग, जैसे डिफेंस का विभाग, जैसे वित्त का विभाग, जैसे कृषि कृषि और सिंचाई का विभाग, जैसे आप कह सकते हैं खाद्य का विभाग, बहुत सारे ऐसे विभाग हैं जो कि सरकार के पास रहने चाहिए, ये सरकार के एकदम साथ काम करते हैं। अब कुछ विभाग होते हैं जो छोटे-छोटे विभाग होते हैं, वो सब पार्ट होते हैं, वो विभाग बांटे जाते हैं स्टेट मिनिस्टर के रूप में, ठीक है। जो डिपेंडेंट होते हैं, डिपेंडेंट किस पे होते हैं, वो कैबिनेट मिनिस्टर्स पर डिपेंडेंट होते हैं।
इसी तरह स्टेट मिनिस्ट्री भी एक इंडिपेंडेंट भी बांटी जाती है, जो कि कैबिनेट मिनिस्ट्री पर डिपेंडेंट नहीं होती है। मतलब तीन प्रकार से डिवाइड की जाते हैं। पहला क्या है? कैबिनेट मिनिस्टर। दूसरा क्या है? स्टेट मिनिस्टर डिपेंडेंट, मतलब राज्य मंत्री जो डिपेंडेंट हो, और स्टेट मिनिस्टर इंडिपेंडेंट मतलब स्वतंत्र प्रभार जो कि किसी पर डिपेंड नहीं करते हैं। ये सारा मंत्रालय केंद्र के अंदर आता है, कोई भी मंत्रालय अब राज्य के अंदर अभी नहीं है। अभी हम यहाँ राज्य की बात नहीं कर रहे हैं, राज्य अपना कैबिनेट अलग तरीके से डिवाइड करता है, ये केंद्र का है। तो इसके पहले केंद्र में कुल इतनी टीम थी जो केंद्र सरकार, जो भारत की सरकार के लिए काम करती थी। लेकिन कल क्या हुआ, कल बहुत सारे बदलाव आए। बदलाव क्या आया, इस चीज को आप ऐसे समझ सकते हैं, केंद्र ने अब आगे आगामी चुनावों को देखते हुए, पीछे अपने कामों को देखते हुए कि हाँ भाई इन मंत्रियों ने कुछ अच्छा काम नहीं किया है, अब इन्हें बदलना पड़ेगा। जैसे आप कोई काम कर रहे हैं, आपने देखा वो बंदा सही काम नहीं कर रहा है, आप उसको अब निकालेंगे, आप उसकी जगह नए मंत्री लाएंगे, आप उसकी जगह नए वर्कर्स लाएंगे। तो सेम काम कल केंद्र सरकार ने किया, बहुत सारे मंत्रियों को बाहर निकाला और बहुत सारे मंत्रियों की एंट्री कराई, बहुत सारे नए लोगों को मंत्रालय दिया। आज इस वीडियो में मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से सारी चीजें समझाने वाला हूं प्यारे बच्चों। तो पहले आप समझा दूं मैं आपको कि कल ये कुछ बड़े मंत्री हैं जिनको बाहर निकाला गया। आपको पता होगा कि आपने सुना होगा कोरोना टाइम में कि देश के स्वास्थ्य मंत्री कौन थे, डॉक्टर हर्षवर्धन थे। कल इन्हें, कल इन्होंने इस्तीफा दिया है, मतलब आप इस चीज को समझ सकते हैं, कल इन्हें निकाला गया है। इन्होंने अपना इस्तीफा राष्ट्रपति जी को सौंपा कि मैं अब सरकार से अपना पद छोड़ रहा हूं। इसी तरह प्रकाश जावड़ेकर, जो कि शायद इंफॉर्मेशन वगैरह या मेरे को याद नहीं आ रहा है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तो रविशंकर प्रसाद जी थे, जो कि आपको पता होगा ट्विटर से लेकर विवाद था। तो प्रकाश जावड़ेकर जी मीडिया उडिया से बात करने आते थे, इनका मिनिस्ट्री मुझे याद नहीं आ रहा है, बट प्रकाश जावड़ेकर एक काफी बड़े नेता थे जो कि उनको भी एग्जिट कराया गया है, उनको, उनका भी इस्तीफा लिया गया है। रविशंकर प्रसाद, रमेश पोखरियाल जी, इनको कौन नहीं जानता है, ये भारत के शिक्षा मंत्री थे, इन्हें, इन्होंने अपना इस्तीफा दिया है। इन्होंने ये कह के दिया है कि मैं स्वास्थ्य के कारणों से अपना इस्तीफा दिया हूँ। फिर उसके बाद थ्वरचंद गहलोत, ये भी एक बड़े मंत्री थे, इन्हें, इन्होंने इन्हें हटाया गया है। देवानंद सवानंद गौड़ा, इनको हटाया गया है। साथ ही साथ संतोष कुमार गंगवार, जो कि उत्तर प्रदेश के बरेली से आते हैं, इन्हें हटाया गया है। बाबुल सुप्रियो, जो कि बंगाल के दो सांसदों में से एक सांसद थे, इन्हें हटाया गया है। संजय समराव, ये भी एक बड़े मंत्री हैं, इन्हें हटाया गया है। रतन लाल कटारिया, इन्हें कल हटाया गया है। प्रताप चंद्र सारंगी, आपको पता होगा जब भारत का 2019 के केंद्रीय मंत्रिमंडल में इनका नाम आया था तो काफी नाम उड़ी थी कि भारत में एक छोटे व्यक्ति को भी केंद्र में जगह दी जा सकती है, बट इन्हें अब हटाया गया है। ये उड़ीसा से आते हैं, उड़ीसा से सांसद बनकर आए थे। देवश्री चौधरी जी, चौधरी, ये बंगाल से ही आई थी, इन्हें भी हटाया गया है। तो इट मीन्स कल 12 बड़े बड़े मंत्रियों को उनके कैबिनेट मिनिस्ट्री या फिर स्टेट मिनिस्ट्री से हटाया गया है। कल बहुत बड़े बड़े बदलाव किए गए हैं। अब मैं, मैं प्यारे बच्चों अब आपको सारी मिनिस्ट्री बता देता हूं कि कौन-कौन किसके हाथ में है, और ये भी बता दूं कि आपको कौन-कौन सी चीजें एकदम कंपलसरी याद रखनी है। देखो, एज पॉइंट ऑफ NTSE, अगर आप जिस स्टेट से हैं, आपके स्टेट से कौन-कौन जाकर कैबिनेट में मिनिस्ट्री पकड़े हुए हैं, वो चीज आपको पता होना चाहिए। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं, मध्य प्रदेश से कल ज्योतिरादित्य सिंधिया को उड्डयन मंत्री बनाया गया, विमान एवं उड्डयन मंत्री बनाया गया, मतलब, अ, एरोप्लेन मंत्री, ये सब कुछ जो भी होते हैं एयर वाले, वो बनाया गया। तो अगर आप एमपी के रहने वाले हो तो ये चीज आपको पता होना चाहिए कि ज्योतिरादित्य सिंधिया, ज्योतिदार, इनका नाम ही मैं प्रोनाउंस नहीं सही कर रहा, जो ज्योतिरादित्य, ज्योतिरादित्य सिंधिया, जो कि, अ, कांग्रेस में थे पहले, कब लगभग 20 सालों से कांग्रेस में थे, लेकिन पिछली सरकार में जब, अ, एमपी में कमलनाथ सरकार की पलटी गई तो वो अपनी पार्टी छोड़कर इस सरकार में आए, बीजेपी सरकार में आए, तो उन्हें कल बड़ा इनाम दिया गया, उन्हें कैबिनेट मंत्रालय दिया गया, कैबिनेट मंत्रिपरिषद में उन्हें जगह दी गई। ये छोटी-छोटी चीजें आपको पता होनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं एकदम आराम से आपको चीजें समझाता हूँ, ये चीजें अगर आपको पता रहेंगी तो आपके लिए अच्छी बात है। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि देश के प्रधानमंत्री हैं माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी, जिनके हाथ में क्या-क्या है। एक तो वो प्राइम मिनिस्टर है, ministry of personnel public grievance and pensions, department of atomic energy, department of spaces, all important important policies and other portfolio not allocated to ministers. मतलब स्पेस और साइंस से रिलेटेड जो भी चीजें हैं वो प्राइम मिनिस्टर जी के पास है, हमारे नरेंद्र मोदी जी के पास। प्यारे बच्चों, उसके बाद सबसे मेन इंपॉर्टेंट आपको क्या याद रखना है कि डिफेंस मिनिस्टर भारत का कौन है। डिफेंस मिनिस्टर भारत के वही सेम है श्री राजनाथ सिंह जी। उसके बाद अमित शाह जी क्या है, अमित शाह जी आपके होम मिनिस्टर है, मतलब गृह मंत्री। और मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन, आपको एक चीज पता होनी चाहिए, कल एक नए मंत्रालय की गठन हुई है जो कि है ministry of cooperation and cooperative affairs, ठीक है, ministry of cooperation and ministry of cooperative affair, जिसका नया गठन किया गया है। और इसका सबसे पहला मिनिस्टर किसे बनाया गया है, अमित शाह को, ठीक है। अमित शाह गृह मंत्री भी हैं और ये सहकारी समिति जो एक नया मंत्रालय गठन किया गया है उसके मिनिस्टर कौन है, श्री अमित शाह जी। क्लियर है प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूं। उसके बाद श्री निर्मला सीतारमण जी फाइनेंस मिनिस्टर, वित्त मंत्री, और मिनिस्टर ऑफ कोऑपरेटिव अफेयर्स, वित्त मंत्री भारत का कौन है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस किसके हाथ में है, निर्मला सीतारमण। इसके साथ आपको याद रखना है कि road transport and highway minister कौन है, श्री नितिन गडकरी। नितिन गडकरी जी जो एक बहुत ही अच्छे नेता हैं, आपको पता होना चाहिए कि भारत के एक अच्छे नेताओं में इनकी नाम गिना जाता है, ठीक है। उसके बाद कृषि मंत्री कौन है, कृषि मंत्री है Narendra Tomar. Ministry of external affairs, Bharat के विदेश मंत्री कौन है, वो है डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर। आपको विदेश मंत्री का नाम जरूर पता होना चाहिए, ये कौन है? सुब्रमण्यम शंकर, ठीक है। ये पुराने समय में एक आईएएस ऑफिसर भी रह चुके हैं। श्री अर्जुना मुंडा ट्राइबल अफेयर, ये आपको याद नहीं रहेगा तब भी चलेगा। Ministry of women and child development, ये कौन है, किसके हाथ में? ये है श्रीमती जुबेन ईरानी, स्मृति ईरानी, ऐसे याद रखिए ना, स्मृति ईरानी के हाथ में क्या है? वोमेन एंड चाइल्ड एम्पावरमेंट या डेवलपमेंट, सारी चीजें, ठीक है। ये कैबिनेट मिनिस्टर मिनिस्ट्री में आपको गिना रहा हूं। आपको पता होगा कि पीयूष गोयल जी रेल मंत्री थे इसके पहले, लेकिन अब उनके हाथों से रेल मंत्रालय छीन लिया गया है। अब रेल मंत्रालय की जगह इन्हें क्या दिया गया है? Ministry of commerce and industry, consumer affairs, food and public distribution और मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल। क्या दिया गया है? Ministry of textile. अब पीयूष गोयल रेल मंत्री नहीं है, ये याद रखेंगे। सबसे बड़ा बदलाव ये आपको याद रखना है, ये आपको याद रहना चाहिए क्या, धर्मेंद्र प्रधान जी को अब आपका एजुकेशन मिनिस्टर बनाया गया है। साथ ही साथ वो स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप इसके भी वो मिनिस्टर हैं। आपको याद क्या रखना है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन किसके हाथ में है? धर्मेंद्र प्रधान के हाथ में। क्लियर है? बहुत बढ़िया। Pralhad Joshi ministry of parliament and coal and mines, ये आपको नहीं याद रहेगा तब भी चलेगा। Shri Narayan Tao Tumbe micro small medium, ये भी नहीं याद रहेगा चलेगा। सर्बानंद सोनोवाल, ये इनके हाथ में भी शिपिंग, वाटरवेज और आयुष मंत्रालय है। श्री मुख्तार अब्बास नकवी, ये आपको याद रहना चाहिए कि मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स किसके हाथ में है? अल्पसंख्यक मंत्रालय। मतलब भारत में जो ऐसे समुदाय हैं, जो ऐसे जाति हैं जो कम संख्या में है, उनका भी एक मंत्रालय होता है जिसे हम कहते हैं मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स या फिर अल्पसंख्यक मंत्रालय, जिसके मिनिस्टर कौन है? मुख्तार अब्बास नकवी, एक इकलौते मंत्री जो कि मुसलमान हैं इस कैबिनेट मंत्री में, ठीक है। और उसके बाद social justice empowerment Virendra Kumar, Giriraj Singh जो कि इसके पहले पशुपालन मंत्री हुआ करते थे, अब इनका मंत्रालय चेंज कर दिया गया है। अब ये है रूरल डेवलपमेंट और पंचायती राज। पंचायती राज के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ लेना, that was a very important topic for for you guys, ठीक है। तो गिरिराज सिंह जो कि बिहार से आते हैं, ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट है मध्य प्रदेश वाले बच्चों के लिए। श्री ज्योतिरादित्य सिंधिया, अब ये है मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन, ठीक है। Shri Jyotiraditya Scindia ministry of civil aviation है, इनका नाम आपको याद रखना है, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ स्टील किसके हाथ में है? रामचंद्र प्रसाद के। अश्विनी वैष्णव, चलिए भाई रेल मंत्रालय याद कर लीजिए, रेल मंत्रालय याद कर लीजिए, रेल मंत्रालय है अश्विनी वैष्णव के हाथ में, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ इनके हाथ में है ministry of communication and ministry of electronic and information technology. IT department भी अब इनके हाथ में है और रेलवे डिपार्टमेंट, मतलब पीयूष गोयल और रविशंकर प्रसाद जी के हाथों से छीनकर अब इनके हाथ में दिया गया है। कौन है ये? अश्विनी वैष्णव, आपको इनका नाम याद रखना है। भारत के रेल मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव। क्लियर है प्यारे बच्चों? बहुत बढ़िया। तो ये थे हमारे कैबिनेट मिनिस्टर। अभी भी और कैबिनेट मिनिस्टर है।
श्री पशुपति कुमार पारस, बिहार के जितने बच्चे हैं उन्हें पता रहना चाहिए कि एनडीए का एक घटक है लोक जनशक्ति पार्टी, जिसके अब मुखिया कौन है? अब है पशुपति कुमार पारस। इसके पहले कौन हुआ करते थे? इसके पहले हुआ करते थे चिराग पासवान, ठीक है, जिसके पिताजी कौन थे? रामविलास पासवान, जिनकी मृत्यु हो गई है पिछले साल, ठीक है, जिनका देहांत हो गया है। अब इनको कौन सा मंत्रालय दिया गया? Ministry of food processing industry, ठीक है, खाद्य विभाग। श्री गजेंद्र सिंह शेखावत को दिया गया है जल शक्ति मंत्रालय। किरण रिजिजू, ये आपको याद रखना है, इनका प्रमोशन हुआ है। इसके पहले इनको खेल मंत्री के रूप में या राज्य मंत्री बनाया गया था, अब इन्हें ministry of law and justice दिया गया है, ठीक है। लॉ एंड जस्टिस अब किसके हाथ में है? किरण रिजिजू, याद रखना है, अरुणाचल प्रदेश से ये आते हैं, इनका भी एक बहुत ही बड़ा योगदान है देश की मंत्रालय में। Shri Rajkumar Singh, power and new renewable energy. Hardeep Singh Puri, अब ये याद रखना है कि जो आपके पेट्रोलियम मंत्री पहले कौन थे? धर्मेंद्र प्रधान, अब इनकी जगह पर किन्हें बनाया गया है? पेट्रोलियम मंत्री और नेचुरल गैस अब बनाया गया है हरदीप सिंह पुरी को, ठीक है प्यारे बच्चों। ये पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम में डाल दूंगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सारी चीजें हैं, ठीक है। तो हरदीप सिंह पुरी को बनाया गया है क्या? पेट्रोलियम मंत्री, ये भी आपको याद रहना चाहिए। इंपॉर्टेंट जो बता रहा हूं उसको लिख लेना प्यारे बच्चों, बहुत चीज जरूरी है, ठीक है। मनसुख मांडवीय, अब आपको ये याद रखना है 24 25, मनसुख मांडवी को अब बनाया गया है स्वास्थ्य मंत्री। स्वास्थ्य मंत्री अब कौन है? मनसुख मांडवीय, ये आपको याद रहना चाहिए, मनसुख मांडवीय। इसके पहले कौन था? इसके पहले डॉक्टर हर्षवर्धन सिंह हुआ करते थे, जो कि अब इन्हें हटा दिया गया है क्योंकि कोरोना काल में उनका जो परफॉर्मेंस था that was not satisfactory. Okay, तो अब कौन बनाया गया है? मनसुख मांडवी, ये आपको याद रखना है। इसके बाद 26 श्री भूपेंद्र यादव, 27 महेंद्र नाथ पांडे हैवी इंडस्ट्री, श्री परसोत्तम रूपाला, श्री जी किशन रेड्डी जो जिनका कार्यभार बढ़ाया गया है, अनुराग सिंह ठाकुर, जिनको अब ministry of information and broadcasting, साथ ही साथ यूथ अफेयर एंड स्पोर्ट्स, ठीक है। खेल मंत्री अब कौन है देश के? खेल मंत्री है श्री अनुराग ठाकुर ठाकुर। ये थे कैबिनेट मंत्री। तो भारत में टोटल 30 कैबिनेट मंत्री अब आपको जानने होंगे। 30 कैबिनेट मंत्री हैं, 30 कैबिनेट मंत्रालय है देश में, और वो भी मुख्य मुख्य आपको याद क्या रखना है? स्वास्थ्य, डिफेंस, वित्त, एक्सटर्नल, कृषि, पेट्रोलियम, एजुकेशन, होम मिनिस्ट्री, ठीक है, और जो बड़े बदलाव किए गए हैं जैसे पेट्रोलियम, रेल मंत्री, ये सब बेटा याद रखना, लिख लेना, धीरे धीरे सुनते सुनते याद हो जाएगा और न्यूज सुना करो तुम लोग, ठीक है। चलो वीडियो लंबी हो रही होगी बट इंफॉर्मेटिव है प्यारे बच्चों। Ministry of states independent charge मैंने बताया कि इन पर अब कैबिनेट का कोई मतलब वो नहीं, इन्हें कैबिनेट से कोई मतलब नहीं है, इनका इंडिपेंडेंट होता है। तो ये है राव इंद्रजीत सिंह और डॉक्टर जितेंद्र सिंह, इनके पास ये इंडिपेंडेंट मंत्रालय दिया गया है, इनको अपना आराम से अपना काम करना है, इन्हें सरकार कोई रोक टोक नहीं करने वाली है, ठीक है। अब ये दो है। अब इसके अलावा अब आप बात करते हैं इसी मंत्रालय में अब मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट आता है, जिनका आपको नाम याद रहे चाहे ना याद रहे, आपको बस इतना पता रहना चाहिए कि कितने हैं, ठीक है। तो टोटल यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारे मंत्रालय हैं, जैसे जल शक्ति मंत्रालय, state minister of consumer, ministry of state in ministry of parliamentary affair. अब जो जो मंत्री जानते हो वहां पे हो रहे थे ना कैबिनेट में, उनका एक सब पार्ट, जैसे मान लेते हैं, अब सुनो, जैसे मेरे चाचा हैं, ठीक, चाचा को कहा गया कि आप घर का राशन लाएंगे और घर के गैस वैस की सारी व्यवस्था देखेंगे। तो चाचा ने कहा ठीक है, मेरे हाथ में आपने दे दिया। अब मेरे हाथ में भी एक छोटा डिपार्टमेंट में रखूंगा, एक चेला रखूंगा अपना, जो कि मेरा सामान लेकर आएगा, मुझे डिटेलिंग बताएगा, बस मैं पापा से पैसा लेकर उसको दे दिया करूंगा और वो काम कर देगा। सेम काम यहाँ पे होता है कि अब स्टेट मिनिस्ट्री बना दी जाती है, कैबिनेट मिनिस्ट्री के सब पार्ट ये होते हैं, कैबिनेट मिनिस्ट्री के साथ ये काम करते हैं, ठीक है, क्लियर है। इस चीज को आप कैसे समझ सकते हैं? पिछले साल आपने जब बजट पास हो रहा होगा देखा होगा कि निर्मला सीतारमण जो कि वित्त मंत्री हैं देश की, उनके साथ अनुराग ठाकुर रहा करते थे। अनुराग ठाकुर क्या थे? अनुराग ठाकुर जो है वो राज्य के वित्त मंत्री थे। इसी तरह आपने देखा होगा जी रेड्डी करके एक नाम व्यक्ति है जिनको अब कैबिनेट मंत्री का दर्जा दिया गया है, वो होम मिनिस्ट्री के साथ काम करते थे, वो राज्य के होम मिनिस्टर थे, ठीक है, मतलब स्टेट गृह स्टेट होम मिनिस्टर हुआ करते थे। तो इसी तरह हर कैबिनेट मिनिस्ट्री को संभालने के लिए एक स्टेट मिनिस्ट्री होती है जो कि डिपेंडेंट होती है किस पर? कैबिनेट पर। समझ में आ रही हैं चीजें? बढ़िया लग रहा है, मजा आ रहा है, इंटरेस्ट आ रहा है, बढ़िया। तो इसी तरह बहुत सारे स्टेट मिनिस्ट्री हैं। टोटल स्टेट मिनिस्ट्री देखा जाए, देखिए हर फील्ड की एक सब पार्ट होती है, जैसे स्टेट मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, ये किसके है? अजय भट्ट। इसी तरह हर मिनिस्ट्री आपको दी जाती है। तो टोटल पैंतालीस, टोटल 45 जो है वो स्टेट मिनिस्ट्री है, दो आपके स्वतंत्र प्रभार है, ये देखो राज्य मंत्री है, राज्य मंत्री है, ये आपके स्वतंत्र प्रभार है, ठीक है, और 30 आपके कैबिनेट मिनिस्टर हैं।
ये जो तीस है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। ये एकदम मोदी जी के साथ रहकर काम करते हैं, इनका काम बहुत मुख्य होता है। ये 45 जो है इनको हेल्प करते हैं, ये दो अपना विभाग देखते हैं, ठीक है, क्लियर। आसान भाषा में चीजें समझ में आई, बहुत बढ़िया। ये आपको मैं लिस्ट दे दूंगा, आप पढ़ लीजिएगा, क्लियर है। अब आपको आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि भैया एक एक मंत्री दो दो तीन तीन काम संभाल सकते हैं? बिल्कुल संभाल सकते हैं। ये देश की सरकार पर है कि देश की सरकार अपने मंत्रालय को कितने लोगों को देती है। वो चाहे तो एक ही लोग को सारे काम दे दे, लेकिन ऐसा काम करने से कोई फायदा होगा? बिल्कुल नहीं। तो टोटल कितने मंत्री बनाए गए? चालीस तीस सत्तर, सत्तर सात सतहत्तर, सतहत्तर टोटल मंत्री प्लस एक मोदी जी अठहत्तर। क्लियर है? कितने मंत्री बना सकती है देश की सरकार? ये देश की सरकार टोटल 545 सीट का 15% मंत्री बना सकती है। मतलब 15% बना सकती है इसका, या हाँ 15% बना सकती है, ठीक है। केंद्र सरकार को इजाजत होती है कि वो टोटल सीट के 15% नंबर को मंत्रालय दे सकती है, लेकिन स्टेट में क्या होता है वो 10% ही अलाउड होता है, ठीक है। स्टेट के बारे में कभी और समझाऊंगा, ठीक है। चलो, तो 15% बना सकती है, तो लगभग आप समझ सकते हैं पंद्रह पचे पचहत्तर प्लस पंद्रह, हाँ पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह चौका साठ, मतलब पांच और मान लीजिए, टोटल 80 मंत्री बना सकती है, जिसमें से सतहत्तर उन्होंने बना दिए हैं, तो इनका काम हो गया है, ये ज्यादा भी नहीं बनाए हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि टोटल कितनी महिलाएं हैं इस मंत्रालय में, तो टोटल 9 महिलाएं हैं। अगर वोमेन आपसे पूछा जाए कैबिनेट मिनिस्टर में कितनी है, तो आप बताओगे उन्हें 9 महिलाएं हैं टोटल कैबिनेट मिनिस्टर में। क्लियर है प्यारे बच्चों? अगर आपसे टोटल पूछा जाए कि कितने अल्पसंख्यक हैं, अल्पसंख्यक या मुसलमान पूछा जाए या हाँ मुस्लिम पूछा जाए, तो आप बताओगे एक, जो कि कौन है, वो है आपके मुख्तार अब्बास नकवी, जो कि किसके मिनिस्टर हैं, आपके मिनिस्टर हैं उसके क्या जी, अल्पसंख्यक मंत्रालय, ठीक है, क्लियर है, ministry of minority, clear है। तो टोटल 45 राज्य मंत्री, 2 स्वतंत्र प्रभार, 30 कैबिनेट मंत्री, ठीक है, क्लियर है, समझ में आई सारी चीजें, बढ़िया। तो आपको मैंने बहुत ही विस्तार में ये सारी चीजें समझाई। आप ये देख सकते हैं, ये अमित शाह जी हैं जिनके हाथ में क्या है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स, गृह मंत्री, जो कि एक बहुत बड़ा मंत्रालय होता है देश का, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। साथ ही साथ इनके पास है अब ministry of cooperation. Dharmendra Pradhan, देख लीजिए इनको, ये है आपके नए शिक्षा मंत्री, क्लियर है। मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन इनके हाथ में है, मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट और एंटरप्रेन्योरशिप। इसके साथ नारायण तारू राणे, इनका आपको नाम याद रखना जरूरी नहीं है। ये है सर्बानंद सोनोवाल, असम के बच्चे इन्हें जानते होंगे, इनके पूर्व मुख्यमंत्री थे, जिनका, जिनको अब पूर्व मुख्यमंत्री से हटाकर अब इन्हें कैबिनेट में जगह दी गई है। इनको दिया गया है मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स, जल मंत्रालय, ठीक है, ministry of waterways, shipping and AYUSH मंत्रालय दिया गया है। गिरिराज सिंह काफी कद्दावर नेता है, हिंदू कद्दावर नेता कहे जाते हैं, इनको अब दिया गया है रूरल डेवलपमेंट और पंचायती राज, ठीक है।
अश्वनी वैष्णव, इनका नाम बेटा याद रख लो, अभी तक नहीं याद कर पा रहे हो याद रख लो। इन्हें रेल मंत्रालय दिया गया है, इन्हें कम्युनिकेशन दिया गया है, इन्हें आईटी डिपार्टमेंट दिया गया है, इन्हें इलेक्ट्रॉनिक्स दिया गया है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट और he is very intelligent person. इन्होंने आईएएस में 27वीं रैंक हासिल की थी प्यारे बच्चों, यूपीएससी में 27वीं रैंक। इसके साथ ये बहुत कुछ ये कर चुके हैं, इनका डिटेलिंग आप देख सकते हैं गूगल पर। क्लियर है। पशुपति पारसनाथ, ये ministry of food and processing है, ये एलजेपी के एक बड़े नेता अब है। किरण रिजिजू रिजिजू रिजिजू, ठीक है, ये इसके पहले खेल मंत्री हुआ करते थे स्टेट में, और अब इन्हें ministry of law and justice दिया गया है, जो इसके पहले किसके हाथ में था? रविशंकर प्रसाद। हरदीप सिंह पुरी, हरदीप सिंह पुरी को अब पेट्रोलियम मंत्री बनाया गया है, कहां से हटाकर? धर्मेंद्र प्रधान को हटाकर अब इन्हें पेट्रोलियम मंत्री बनाया गया। भूपेंद्र यादव, भूपेंद्र यादव जो कि अब ministry of environment forest and climate change, इसका नाम, इनका नाम याद रखना उतना जरूरी नहीं है। अनुराग सिंह ठाकुर, इनका नाम याद रखना मस्ट है, ये अब खेल मंत्रालय इनके हाथ में है। क्लियर है। शोभा करकन करकंडजे, मीनाक्षी लेखी जो कि एक काफी नामी जामी नामी गामी मुख्यमंत्री का मतलब मंत्री कही जाती हैं, ठीक है। तो ये डिटेलिंग मैंने आपको दी, आधे घंटे का लगभग ये वीडियो था, but that was a very important video. इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल कौन सा है? Rankers NTSE. भैया का ये वीडियो कैसा लगा आप लोग, अगर आप मेरे बच्चे हो तो आप जरूर कमेंट करके बताना। वैसे तो मैं डेली आपको मैथमेटिक्स रीजनिंग पढ़ाता हूँ, बट आपको मैं आज पॉलिटिक्स का थोड़ा बहुत ज्ञान दिया। कैसा लगा ये ज्ञान आपको, कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपको अच्छा लगेगा तो मैं जरूर और वीडियो लेकर आऊंगा, ताकि आपको इंटरेस्ट भी जगे और चीजें आसान भाषा में समझ में आए। ठीक है, मजा आया? अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को शेयर करते रहो यार, वीडियोस को शेयर करते रहो और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर अभी तक नहीं किया है। ठीक है, चलो बाय बाय, टेक केयर।